है अलो ही वारिवर्ड विलकम सी ओल इन घृड़ेसी मैं घौताम कुमार आज हम लोग यह साइसी फारमा शैस्ट मास भाफ एचिभे नक्स जो टॉपिक्स है उसको हम लोग क्या करेंगे, सुल्फ करेंगे, और आज हम लोग glycoside part 1 क्या कर आंiliar discuss कर रहेंowanie μद प्रिबियूज क्लास में य्या Natalie Mr. Character वैनि हमें मेरा आठांसरी था shidgy था Puesках उसमेंल को हमने क्या के थ Tikal design तो we have already completed introductions of pharmacognosy where we have solved 60 questions and in alkaloid we have also solved 60 questions and today we are going to discuss our new segment or new chapters of pharmacognosy which name is glycoside part 1 और आज वाली क्लास में भी हम around 30 questions क्या करेंगे solve करेंगे with their explanation topics क्या है जी glycoside है अब आपने पढ़ा होगा कि गलाइको साइड में total 4 types of bond होते हैं जिसको हम glycosidic linkage bond काते हैं COSN यह चात्रा के क्या होते हैं जी glycosidic linkage bond होते हैं जो आपके सामने हैं इन में से आपने यह पढ़ा होगा कि अगर हमें glycosidic bond को break करना है तो हमें hydrolysis करना होता है और यहां पर दो methodology आपने पढ़ा होगा एक mineral acid यानि की acidic hydrolysis जिसको हम कहते हैं और एक आप करते हैं जिसको हम oxidative hydrolysis कहते हैं तो oxidative hydrolysis किसकी होती है तो सब्सक्राइब कारवन कंटेनिंग यानि जो c glycosidic linkage bond है जैसे कि alloy cascara इंग में c glycosidic linkage bond होते हैं उसमें oxidative hydrolysis यानि FECL3 यूज होता है बाकी जो आपकी OSN है यहां पर mineral acid यूज होते हैं जिसको हम acidic hydrolysis कहते हैं acidic hydrolysis जो होते हैं जबकि oxidative hydrolysis वाला जो प्रोसेस है वो इजली ब्रेक नहीं होता है इतना हिंट दे दिया यानि सर C glycosidic linkage bond ऐसा है जिसको oxidative hydrolysis की जरूरत होती है FECL3 यूज किये जाते हैं यहां पर यह इजली ब्रेक नहीं होगा options भी क्या होंगे correct होंगे यहां पर ठीक है चले तो explanation देख लेते हैं ग्लाइकोसिटिक स्बॉन्ड C are not easily hydrolyzed in this glycoside sugar is connected to carbon atoms carbon atoms से connected होते हैं alloy cascara cocinial में आपको देखने को मिलेगा this type of linkage in resistant to hydrolysis they are not hydrolyzed by hitting with the dilute acid or alkalis but by oxidative hydrolysis with the ferriculoride मैंने क्या बता है कि oxidative hydrolysis होते हैं ferriculoride यूज किये जाते हैं cable C के लिए बाकि जो O-SN glycoside होते हैं glycosidic linkage bond होते हैं उसमें आप easily acidic hydrolysis करा सकते हैं next question है strong acrid smell of mustard oil is due to mustard oil में एक smell होता है acrid smell वो किस कारण से होते हैं alloyed isothiocyanate, sinigreen, myrosine और myristic acid किसके presence से होते हैं सारे chemical constituent आपको लग रहा होगा कि सार सीली ग्रीज सीनी ग्रीन जो है वो ब्लैक मस्टर्ड के chemical constituent है वो समें हना तो यह यह chemical constituent है लेकिन smell के कारण होते हैं यह याद रखना है तो क्या है जल्दी से आप कमेंट करेंगे यूटूब चैनल पर आपको कमेंट्स इंपोर्टेंट है विकॉज आपको यह आइडिया होगा कि आप से कितने कोश्टन क्या हो रहे हैं वो सेल्फ अनलिसिस के लिए मैं आपको बता रहा हूँ तो स्ट्रॉंग एक इसमेंड जो होते हैं शुडेंट वो अलाइल आइसो थायोसाइनट के कान होते हैं किसके कान होते हैं जी अलाइल आईसो थायोसाइनट यानि यहां पर क्या हो जायगा नसर हो जाएगा शुडेंट इस कोश्चन के लिए क्या है ब्लैक मॉस्टेud सीड कंटें 35-40 और फिक्श्ट ऑइल अन ग्लाइक्रोसाइड नो और सी निग्रहिन अलाइल आईसो थायोसाइनेट इन में प्रजेंट है यह ब्लाक मस्टरड आइसो थायोसाइनेट गलाइकोसाइट के पर उसमें बहुत अलएल आपकर दीजे उसके करम क्या होते हैं फिर हमirmiड होते हैं नेक्स्ट कोश्टन जी फ्रोकैन इस इस्टरो पंथो 5-2 इस वह सीमरोज विए डी ग्लुकोस क्या है स्थेस्ट use फैंथीर और पोटके की वह आपका ओवजया नेम मेहां बात कि जबेंटearने यहां पर नोसयों आपको याद रखना और फीज़न्ट भी कहते हैं हम लोग याद भी किये हैं उनको जी श्रोपांथीन और हडोलम गेंट जाप जनीन और रामनूज यह दो चीज़े आपको मिलेंगे जाब उसकी हाडोलीस होगी यह दोनों चीज़े उनमें प्रेजेंट हैं next question the bitter taste of gentian lutea is due to gentian lutea का bitter taste होते हैं यह bitter glycoside में आते हैं जिसको miscellaneous glycoside भी कहते हैं miscellaneous glycoside में आपने पढ़ा होगा कि हीना, कालमेक, जिमनेमा, पिकोराइजा, सिराटा, कुईसिया और gentian यह सब के सब क्या है, bitter glycoside है, यह सभी के सभी miscellaneous glycoside है और इनमें जो आपका gentian lutea, वालुजकल सूर्स है, gentian का gentian lutea, तो gentian lutea में bitter taste किस कारण से है, gentiopicrine, amaro gentine, genticine और gentianine, किन कारण से इनके अंदर में bitter taste होते हैं, तो आपको यहाँ पर correct answer लगाना है, क्या होंगे जि self analysis के लिए बहुत important है, कि आपकी preparation कहां तक हुई है, किस level तक हुई है, कितने questions correct हो रहे हैं, यह मेराथन सरीज क्या करना है, उसमें आपकी participation बहुत जादा चाहिए, हना, चलिए अगर देखा जाए, तो यहाँ पर आपका amaro gentine options B, जो है, student वो क्या होंगे, correct होंगे, यानि gentian lutea में amaro gentine present होते हैं, जिस करण से इनके पास bitter glycosidic properties होती है, यानि bitter glycoside के अंडर्मिन को हम रखते हैं, ठीक है, क्या कहा रहा है, the drug contain bitter glycoside, manly gentiopicarine, gentiopicarine होते हैं, which is also called gentiopicaricide, the drug also contain amaro gentine, amaro suverine, gentiocide, genticine called gentinin, in the natural product, amaro gentine is considered as bitter, most substance and impart a bitter taste, bitter taste के लिए क्या होते हैं, important होते हैं, clear, next question, which of the following drug should collect at least one year before use, इनमें से कौन से ड्रग को हमें use करने, अगर मान के चले मुझे इस साल यूज करना है, या मार्केट में इसको हमें commercialize करना है, तो उसको एक साल पहले ही क्या करना होगा, collect करके रख लेने होंगे, यानि अगले बर्स के लिए इसको क्या करेंगे, commercialize करेंगे, तो वह कौन से ड्रग है, ruborb, cascara, alloy और sincona, किनको हम एक साल पहले ही क्या कर लेते हैं, collect करते हैं, और उसके बाद उसको commercialize करते हैं, ruborb, cascara, alloy, sincona, चार options हैं student आपके सामने, जल्दी से options आप लोग कमेंट किजिए कि इसका correct answer क्या होगा, ESIC level examination जो आपका है, यही सब questions आपको मिलेंगे वहाँ पर आपके examinations में, इस type के questions मिलेंगे, cascara, options B जिन होने लगा हैं, बिल्कुल सही options है, cascara को हम commercialize होने के एक साल पहले ही क्या कर लेते हैं, market में लेकर क्या आते हैं, तो cascara options B यहाँ पर हो जागा, collections of cascara क्या है, रमेनास परसियाना से इसको हम collect करते हैं, रमेनेसी family है, और it is collected at least one year before use, इनको एक साल पहले, यूज के पहले, एक साल पहले इनको collect किया जाता है, इसके अलावे purgative properties हैं इनके पास, जैसे जैसे इनकी age होते जाएगी, जितना पुराना होते जाएगा drug, उतन जाएगी, इनके पास purgative property हाएगी, एंसे ल फार्मासिस 2018 का question है, एक्जामपल आप सैपोनीन गलाइकोसाइड, सैपोनीन गलाइकोसाइड का एक्जामपल पूछा जारा है, गलिसराइजा सेना, डिजिटैलिस, अलॉए, सैपोनीन गलाइकोसाइड कैसे है, तो सैपोनीन सैपोनीन गलाइकोसाइड के अंडर में आते हैं, तो बता यह क्या हो जागा यहाँ पर करेक्ट एंसर, यह भी मैंने आपको एक्जामपल दे दिया, क्या हो जागा, तो सैर यहाँ पर करेक्ट एंसर हमारा हो जाएगा, गलिसराइजा, है ना, गलिसराइजा, गलेबरा, ठ ठीक है यहां पर कुछ एक्जाम्पल दिये गए हैं जैसे काल्य ग्लाइकोसाइड में डिजिटेल इस्ट रपांथा सोबें थीवेटिया स्कूइल सैपोनी में ब्रहामी जिंसिंग ग्लिसराइजा सेनेगा यह सारे एक्जाम्पल्स आपको याद रखने हैं कि यह टाइपस क तो यहां पर जिंसिंग का अड़र्टोजेंस अल्टर्नेटीव कार्मिनेटीव डमलसें तैमेटिक्स एक्सट्रेंट इस्टिमूलेंट और टॉनिक्स एफेक्ट है मस्टल्ट में आपको देखने को मिलेगा कि इटीज रूबी फेस्टेंट यहां इनके पास प्रोपर्टीज भी है जिंजिकों के पास आपको अगर देखा जाए तो बहां पर एंटी इन्फ्लामेटरी एंटी अरेजमेटरी डियरोटिक्स टॉनिक अफ्रोडायसिक प्रोपर्टीज आपको देखने को मिलेगा क्लियर कि आगे समझ में चलिए नेक्स्ट क किस ट्रग को हम लाग्जेटिव कर रूप में क्या कर रहे हैं यूज कर रहे हैं सिंपल सा यहां पर एक वोशन्स हैं ब्राइन सीना स्टार्च और मिधाइल सेलुलोज चार आपके सामने हैं सर यहां पर हम सेना को यूज करते हैं लग्जटिव स्ट्यूमुलेंट लग्जटिव के रूप में options भी यहां पर क्या हो जाएंगे correct answer हो जाएंगे तो सिना contain अंत्रा की उनाओं derivatives which are hydrolite in the bowl stimulate and always plexus in the ball है ना that's why Sina com क्या करते है यूज करते है ब्रैंड क्या है digestible vegetables है fiber है which are absorbed water and provide bulk यह bulk properties cause करते हैं यानि पाइरिया बगरा के case में यूज होंगे starch क्या है निट्रिटिव डेमलसेंट है प्रोटेक्टिव अनन अब्जॉर्बेंट नेचर्स के होते हैं मिथाइल सरुलोज क्या थीकनिंग एजन्ट होते हैं और इमर्सिंग एजन्ट होते हैं clear next question ESIC फार्मसिस 2014 ESIC फार्मसिस 2014 का question है याद रखिये modified bond टेश्ट positive for modified bond टेश्ट कौन सो करते हैं तो सर एक born टेश्ट होता और modified bond टेश्ट होता है न तो born टेश्ट अलग है modified bond टेश्ट अलग है कौन सो करते हैं कौन है जो modified bond टेश्ट सो करेंगे ठीक है तो यहाँ पर सर करेक्ट अंसर क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए modified bond टेश्ट अच्छा color तो से महीं आते हैं red color आपको देखने को मिलेंगे दोनों बन जाता है modified bond टेश्ट यहां तो हम कर सकते हैं कि बॉर्ण टेश्ट में हम सल्फ्यूरी के सीड फैरिक कॉलराइड और क्लोरो फॉर्म को है और आड कर लेते हैं तो फिर वो क्या बन जाता है modified bond टेश्ट बन जाते हैं यहां पर करेक्ट अंसर आपका क्या हो जाएगा जी अलॉय हो जाएगा क्योंकि सेना जो है को याद रखना है यह बॉर्ण टेश्ट का क्या है जी रिजल्ट है तो यहां पर बहुत कम केस में पूछे जाएंगे लेकिन याद रखना है यह करने के लिए हम क्या करते हैं मोडिफाइड बॉन टाइगर टेश्ट हो करते हैं सी मतलब एलॉय कैस्केरा कोस्नियल यह सारे जो आ जाते हैं ठीक है चलिए नेक्स्ट कोशन मैस्ट फॉलोविंग अब यहां पर मैच कीजिए केमिकल खंसर्चुमेंट है और उनके लिए तो क्या हो जागा जल्दी से चूर्ट कीजिए टेस्ट से कोस्टन हैं यह कार्डियोग लाइकोसाइड का हो जाएगा रेमंट टेस्ट है ना एंत्रा क्यून नहुंका हो जाएगा आपका बॉन टेगर टेस्ट अभी जस्ट हम लोगों ने स्वालब किये हिंट मैं आपको क्योंता दे दिया क्यों का three और sk two क्यू jaar कि कर एक्षरी और इस के तो तो क्या हो जाएगा औप्सें सेपोरिकौसाइड ओलाइकौसाइड फोंटेस्ट सेपोरियन मतलब होन लोगा तो सपोरियन मतलब इंस वानिकौसाइड काक्योइकौसाइब स्टुडेंट देखे यह इस पी आई फार्मसिस्ट 2014 का कोश्चन है केमिकल टेस्ट से कोश्चन आते हैं और केमिकल टेश्च बस याद रखना कि कौन केमिकल टेस्ट किसमें यूज होते हैं यहां से कोशन सबसे ज्याद है ठेक ना रियजर्ण बगयरा बहुत कम आते हैं तो सब्सक्राइब करना है याद रखना है अब बहुत इंपॉर्टन पार्ट किस हम प्रिपरेशन कर रहा है हमारे पास को मेरा सजेशन है मेरी टीम का ऐसा सजेशन है और केबल और केबल हम फार्मासिष्ट के लिए ही ये बुक्स को डेडिकेटड बनाए है और बिलकुल अच्छे से लगबाग 820 पेज है वह भी बिलकुल कलरड़ पेज है लेटर सिलिबस के बेस पर हाइलाइट किये गए है की इसको बहुत सौर्ट और समराजड नोट से है यह आपको त्यूरी जो फार्मासिष्ट एग्जाम पास होना चाहिए अगर आपर कड़्स कर रहे रहे है एसाइजिए का या तो फार्मासिष्ट के लिए अगर बुक्स आप ले लेके यह निए कर ले लेते हैं नहते हैं कहा आपके पास होनी चाहिए ताकि आप कमिंग सेशन में भी जितने भी रेक्रूटमेंट होते हैं उनकी प्रिप्रेशन्स आपको प्रोपर टाइम पे और सईही तरीके से हो ठीक है नेक्स्ट कुश्चन आते हैं एमाइग डेलिन इस दा कंसेट ऑफ प्रोणूस एमाइग डेलस वैन ट्रीटेड बिजाइम इट गिप्स एमाइग डेलिन्स हना यह आपका साइनो जनेटिक गलाइकोसाइट की बात हो रही है तो यह एंजाइम के साथ देते हैं तो क्या देते हैं अगर हम एमाइग डेलिन को जो चैमिकल आपका है प्रोणूस एमाइग डेलस इनको अगर हम एंजाइम के साथ ट्रीट करते हैं तो क्या हमें दिये जाएंगे वहाँ पर हमें रिजल्ट क्या मिलेगा यह कुश्चन आपसे थोड़ा सा यह डिटेल में हैं थोड़ा सा साहित थे लिकिन इस टाइब के भी कोशें बनते हैं आपका हाइड्र साइनिक एसीड प्लस बैंजलिटी हाइड यहां पर क्या होगे मिलेंगे ऑपशन्ज भी यहां पर क्या होगगा इस केस में साइनोजनेटिक गलाइकासईड ते और आलसो अगर साइनो 4 ग्लाइक तो हाडरोसाइनिक एसिट प्लस बेंजल डीड आइड आपको देखने को मिलें थिक है अ छलिए नेश्च आते हैं बिटल आलमंड की वो टेस्ट था ने शाथा है स्वीट टेस्ट ऑफ ग्लीसराइज इज डियू टू ग्लीसराइज़ में स्वीट टेस्ट होते हैं वो किस विखार्ण करन ग्लेसर जो आपका ग्लिसराइजा ग्लेबरा उनमें क्या होते हैं जल्दी से बताइए एपी सीडी कों से होंगे करेक्ट अंसर यहाँ पर तो सरस्वीट टेस्ट के लिए बसे काली आपसंस ए यहां पर क्या होंगे पोटासियम और कलसियम सौल्ट अफ घ्लि सब्सक्राइब सब्सक्राइब वरवेशम थापस यह फ्लाइकॉंस से कोश्चन है मैं प्रिब्यस भी मराथन स्रीज में आपको ट्रीकॉंस को ट्रिक्स याद कर वाया हूं कि चार्ट भी मैं दे दिया था कि कौन-कौन से ट्राइकोंस होते हैं किसे में प्रजेंट होते हैं स्टोमेटा भी अपन पढ़ चुके थे तो वर्वेशम थापा से हो जाएगा वर्वेशम थापस एसम निखा हुए है निकी बरविस्कम मतलब और बहुता थापा थापस क्या आर्याङ करते हैं यहां पर क्या होजाएंगे टो पर यहां पर चुकरते हैं तो आपको यह क्या कर K行илось कर लेखना है याद रखना वरबिशन था आपस identified of the candelibra trichomes उने में उते हैं हुए प्रशेट होते हैं हें इन सबका टेस्ट दिया गया था निग्ज एन दा सोर्स औप अलेक्जिंडर सेिना को हम ऊपटन कहां से करते हैं केसिया ओरीकुलाटा केसिया ओवबेटा और केसिया अक्यूटी फोलिया ठीक है नहीं तो case ya angustifolia जो होते है इंडियन स Unterark का बायियोजिकल सर्ष से इंडियन स् अना का आगर बायोजिकल सोर्स आपसे पूछा जा जाए तो क्या होगा क्या होगा to case ja angustifolia होगा और बही जब बात करते है रलेक्जंडर से नहां के तो क्या उजाता है case ya Love cushion आपको व्याय ण्यूट करते हैं क्यूर्त हुते हैं जंडर क्या हैmap दच्छाएगा removing It और सब्सक्राइब करते हैं तो तरह क्या हो जाएगा यहाँ पर correct answer क्या हो जागा तो यहाँ पर alloy pair जिसको हम alloy peri getters भी कहते हैं यह क्या होते है जी biological source होते है जिनको हम obtain करते है सोर्टराइन्स alloys को जिन से हम obtain करते है तो आपसनसी यहाँ पर क्या होजागा correct हो जैगा, कुरा को alloy का allow saunterines का alloy query है addricanumanim है और के पर फ़लोई का अलॉओ इस पीकेटा है क्लियर मुसा अपना मुसाबर कुमारी मुसाबर कुमारी है कैसे जाद करते हैं अलॉओ का मुरब्भब बनाए किसने कुमारी कोralी ने आफ मियाद करते कि शोती है जो इंग्राइड फिल्गेटीॐ चैसिर और फेरॉलीक एसिद मेंहों चैसिन परहिंगे साथ करते हैं उनित्स यह सो इनग्रिडियेंट जो इनके पास जो है आपका रुबार में उनके पास क्या होते हैं यह प्रपर्टीज होते हैं एक्टिव इंग्रीडियंट के रूप में हम रहीन को यूज करते हैं तो यहां पर क्या हो जागा तो केमिकल कंसेशिएंट रुबार्ब ग्लाइकोसार और इस्टरिजन प्रिंसीपल अधरा कु वैंट जिसमें और डाय अथ्रोन इसमें प्राइसो फनल आम एमोडियन और है और हेट्रोडाय हिसरों में आपको पालमदीन अभी यह तीनों आपको देखने को मिल जाएंगे एट्ट है चलिए नेक्स्ट है कार्डिया गलाइकोसाइड डिजीटैलिस इस पॉपुलर्ली इस से पस्कों और आपका सिश्वी इसात्रा जलदी से सिपस्ट फोस्ति घ्रकजाने हैं इनक्तिर आधर इतल जा सबूंदया जल्क है जल्दी से आप कमेंट कीजिए क्या होगा तो सर डीजी टैलिस चालिस फॉक्स मैंने कैसे याद कर भाए था चालिस फॉक्स मतला फॉक्स ग्लोब ऑप्संस यहां पर क्या हो जाएंगे कि फॉक्स ग्लोब क्या है जी इसका सिनोनिम्स है तो सिनोनिम्स डीजी टैलिस में फॉ फिंगर फ्ला लेडिस ग्लोब फॉक्स ग्लोब लेप्स फोलिया डिजिटल इस पर पूरिया से इनको हम अबटेन करते हैं जो स्कुर्व फ्लरियसी फैमिली से बिलॉंग करता है क्लियर नेस्ट कोष्ट्ट नोबनाइब न मुलेटी का बाइलोजिकल नेम क्या है और कॉलेटी का लेटिल पामुलेटी का लेकर का सिनोनिम्स क्या है मूल्ह 2 है और लिक्वराइज्ट का बाइलोजिकल सुर्स क्या है स्पासी यहां पर क्या हो जाएंगे करेक्ट हो जाएंगे ग्लिसराइजा ग्लेवरा तो आपको बाइलोजिकल सूर्स इनोनियम फैमली और क्लासिफिकेशन चार पॉइंट तो आपको याद रखने ही रखने हैं तब जाकर कि मतलब यह रिलेटेड कोश्चन से यह चार पॉइंट से रिलेटेड हो जो तो उसके बाद चेमिकल कंसेट्ट और माइक्रोस्कोपिक स्टडीज में हम स्केल्सम उपजिलेट इन सब के हम बात करते हैं ठीक है चलिए तो यह आपका स्वीट लिक्वराइस मुलेटी करते हैं लिक्वराइस का ग्लिसराइजा ग्लेवरा इनका बायलोजिकल सूर्स कुछ सीनोनिम्स आपके साथाब ने दिये गए हैं हैना इन सिनोनिम्स को आपको क्या करना स्टैन्ट याद रखना है गलाइकोसाइड के स्नोनिम्स है नेक्ट क्वश्ण डायोसीन इंग्जामपल ऑप डायोसीन एक्सका एंत्राकुनोल कोमरीन स्ट्रॉइडल और फ्लैव यह क्या है एक्साम्पल यह हैं तática ा प्ष निया डिस्कूरिया डिया डियाख डियरफ टिया डिकंपॉसिटर पांधर पिसी यह और प्राइमरोस लीज़न इचाँच ओद्ध होते हैं अटोरिया टोर्लव हो गया चलिये नेट्स आते हैं विजैने अदल्ट रीइंट वॉफ प्राइमरोज लिपस के अदल्टेंट है वॉफ किसके अदल्टेंट है ये प्याम रोस लिपस तो सर ये अदल्ट रेंट आपके हैं डीजिट रिजिटेंट तो यहां पर क्या करा रहा है डिजिटैलिस में वर्विशम था पस प्राइम रोज लिप्स यह सब क्या है इनके याद रखना है प्राइमला वलजरी से इनको हम आप्टेन करते हैं यह आपका प्राइमला वलजरी से हैं ठीक है चलिए नेश्ट कोशन विच आप फॉल्विएंट रेड डाई आप्टेन फॉं इंसक्त इंसेक्ट से ब्रिलियंट रेड डाई किन से हम और करते हैं कॉसनियल सेके आपका है केराजूरीन और ओसर और इंडिगो रेड इंसेक्ट तो आपन याद किया है एंथरा सीन गलाइको साड़ मैंने आपको बता था तो वहाँ पर मैंने आपको बता था कि सीनोनियल कि कि कोच के ये सब कोस्टों कोटेंड करते हैं कोकस करती है के इनकी फैमिली हुग होगी ठीक न दीकiez तो अबक आते हैं तो आप दी डुक्र कि बात कर रहा है कि आपने ये बताया है मैं आपने ये बता के हैं वहां पर टेस्री घरा जाते हैं लाइब क्लास्स लग रही है डैली यह था दैश्व अब आप सकते हैं एक और कूर्स है तो आप को 55 टेस्रीज मिलेंगे 20 अब और दस आपको मिलेंगे मॉडल्स पेपर जस्ट एड 25 केबल 25 रुपीज में यह आप अगर आपको लगता है कि यह साइसी के प्रिपरेशन करने ही चाहिए और हमें सेलेक्शन की गारेंटी लेनी है यानि सेलेक्शन चाहिए आपकी तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको यह कोर हमें इस पर्पूरिया घ्लाइकोसाइड एंजामिंटिक हाड्र लिसस क्या मिलता है वरन मुलेक्व अफटी टॉक्स इनवान और रामेनोस बदों मॉल्खयोच अभिजिटॉकोज बन मॉल्ख्य अब डिजिटॉक्स बन मॉल्ख्योच्व अब डिजिटॉक्स जोज बन से शहां पर क्या होंगे एक हम मिलेंगे और एक र्यम ऑलकोmmus मिलेंगे यह आपको क्या करना है याद रखना यह पर्पूरिया ग्लाइक आपको क्या करना है याद रखने हैं पर पूरिया ए गलाइको साइड में हमें डिजी टॉक्सिंग बन गलुकोज मिलेंगे पर पूरिया गलाइको साइड में हमें स्टेड किसके हैं तो इसनेंगका बिसनेगा का बैलोस कि मैंगा प्लानिफोलिया वैनिला-बैलोस सोर Earn और एक्तुश्ट प्रιαस्यों आपका डिसे मैंने याद करवाया था खेल binge पिक टूथ ट्रीज, यह दोनों synonym को कि सके बिशनेगा के, अम्मी बिंसनेगा, है ना, अम्मी बिंसनेगा का यह synonym से, मैंने बताय था कि बिशनाग के टूथ से नहीं खेलना चाहिए, यह मैंने ट्रिक्स दिया था, तो पिक टूथ, यानि की आपका टूथ, यानि कि सका भा लाईए दो क्या है जिस इनोनिम से मैं बिसनेगा का है इनको हम अमें बिसनेगा से और अम्मेली फेर से कि क्या है फैमली है ठीक है तो यह ऐसे पुछ नीमोनिक्स करते हैं ट्रिक्स यूज करते हैं मैंने आपको बताया भी था जो हमारे शुडेंट होंगा लाइब कला से सजुड़ जो जुड़े हुए होंगे उनको वो सारी चीज़े याद होगे और वो मुझे जहां तक लग रहा है वो को सब्सक्राइब कर रहे होंगे नेक्स्ट कोशन रुबार्ब कंसिस्ट और पील्ड ड्राइड राइजूम्स एंड रूट अप लीन रुबार में क्या प्रेजेंट हो त्रामनास पर सियाना डिजी टैलिस पर पूरिया रियूम पालमिटम कैसिका सेना इल यानि लिन क्या प का सियाना का बायोजड कल सोर्स से मैंने याद ख्रबर था कास्म में तेरे राह पर होता तो कैस कीड़ा रहामनास पर सियाना डिजी टैलिस पर पूरिया तो डिजी टैलिस का है र्यूम्स पालमिटम रूपल यह कौन बोलिए रूपलल हो जाता है रूम मतलब और पल्स हो खता है पाल मिटम हैना तो ऐसे करके आपको याद रखना ठीक है तो सिनोनिम से आपका रिटिक रिवांच नी इमोडी रियूम पाल मिटम ये निके सिनोनिम से है यह फ्लावरिंग सीजन्थ के पहले इनको हम क्या करते हैं चले नेक्स्ट कोश्चन है drug containing saponin glycoside as a major constituent saponin glycoside major constituent मैं कैस के रहा जिन्ज को ब्रहाम में कुई सिया drug containing saponin glycoside as a major constituent जिनमें saponin glycoside as a major constituent present होते है तो saponin glycoside में क्या है ममोर्टिका है जिन्सेंग है है क्या गोखुरू है सतावरी है डिस्कोरिया है उसके बाद क्या है सफेद मुसली है लेकोराइस है सिनेगा है ब्रहाम मी है और कूलिया है यही है क्या यह पूरे क्या है आपके saponin glycoside तो अभी मैंने आपको क्या बता है सर ब्रहाम मी है न सरे स्रांध क्या है यहां में सैपों यहां ब्रहाम मी है ब्रहाम बोडरात है वहां पर अबीटे हम से कैसे प्रगें वाइस सब theorत हो गेरा thermal देरृए ज़िया है चली नेस्ट कोशेट पेते हैं सेट का अलैसे इस नोन इस अचाहिए यह कॉनitel रिक संसे रोमीन टेस्ट और कॉंटेंट टेश्ट दो अलगलग टेस्ट होते हैं लौई के इसके अलावर और का परón टेश्ट है यहां पर आपको अलाइक संपने उसको क्या कहते हैं नाइट्रिक Pro टेस्ट कहते हैं तो कोंटेंट को सार हम बोरेक्स टेस्ट कहते हैं देखो नाइट्रेक ऐसे टेस्ट तो अलग है और बॉरलक्स तेस्ट जिसको हम कॉंटेन्ट टेस्ट कहते हैं ठीक है ना तो यह आपसण स 10th में आपको पिल यलो कलर मिलेगा कॉंटेन्ट टेस्ट में आपको ग्रीन फ्लोडिकर तेखनेगे जो के लिए त्यान रखेंगे नेश्ट अन्डियन स्कूल के इंडियन स्कुल की हो रही है यम लिकुराइस रूट सी अनियन ऐरओ पॉजकर कि लिस्कोरिया का होता है ले एक रैस तो है यहीं नहीं सी अनियन मतलब फ्ल सथ प्लक्nor Guangy dad पर इंडियन इस्क्रेट के प्लभ में तो स्क्व किया उजाएंगा चरेक्ट हो अरजिनिया मेरिटीमा इनका क्या है जी बाइलोजिकल सूर्स है ठीक है जंगली प्याज भी समकाते हैं क्लियर बाइलोजिकल सूर्स है लेली एसी फैमिली से आते हैं अरजिनिया इंडिका इनका बाइलोजिकल सूर्स है ठीक है चलिए नेक्स आते हैं रियेजेंट यूज इ प्रवाइजिट क्यों से यूज होते हैं सोडियम पिकरेट पारीडिन सोडियम नाइट्रोप्रोसाइट सॉलूशन एन एन एस सॉलूशन 50% सीटू फाइव पॉइंट बन एमल आप नाइट्रोब एंजीन और केडी रियेजेंट क्या यूज होंगा इस्टूडेंट रियेज कहां से पकड़ाग्या तो बालाजी टेंपल से पकड़ागया तो पकरा से मेंने किया बता था है करें चलो घृः और यलो कलर मिलेंगा तो यह कहीं बेसा परडूरान पर्ड्रेशन ओफीन조 नसुंग साय कुलोरोफॉर्म था ग्लेसियल एसेटिक एसिड था एपिसियल 3 था टू एमिल आपका एस्ट्वेस फोर था उसके बाद वह क्या हुआ था रेड किलर से ग्रीन किलर में कनवर्ट हुआ था वह भी मैंने याद करवा था कि 40 किलर ने किल किया 70 लोगों को कैसे भाई तो जल में यानि कि वॉटर में लीड एसिटेट मिलाकर कल होकर कि यह निउज पूरे एसिया में फैल गया और दो साल बाद उसको रंगे हां तो पकला गया और उसको जेल में बंद कर दिया यही मैंने दिया था ट्रिक्स आपको तो समय आपको याद करवा हूं क्या हो जाएंगे साथ बैलाजी टेस्ट यलो और आपको देखने को मिलेगा यही बैलाजी टेस्ट है बैसिकली डिजिटालिस के लिए क्लिए क्लिए करते हैं ठीक है स्टूडेंट चले नेक्स्ट कोशन और विच ड्रग इज यूज एज एक्सपाक्टोरेंट के रूप म लैप क्लास में जूडंत यहाझए अन्य करते हैं आपको बताया था आप पहले बताया है ना कमेंट करो ए पहले आप कमेंट करो क्या क्या बॉमिट यहाँद मतलब एक्सपे लाउट करना लेकर और सॉपसंस डि यहांपर क्या जाएंगे तो ऐसे चीजों को याद करना मतलब अपने को क्या करना है करना है अगर आप नहीं करोगे तो भूल जाओगे वहाप और जैसे इन को अपलाई करते हैं तो कोशन क्या हो जाते हैं तो सब का लेक्जिटी पर्गेटिव आपका अलोई से ना कैसके रहा जो आपका एंध्रासीन ग्लाइकोसाइड है कार्डे ग्लाइकोसाइड डिजिटैलिस इस्ट्रोपैंथा स्टिवेटिया स्कूइल इनके पास इम्मिनो सब्सक्राइट के पास एक्से पास नेक्स्ट कोश्यन ऑफ्रोढ़िंग ऑन से कि और ग्रिक्टीन एक्से स्कूपनीना तो बही फ्रोदिंग यहां पर दिया गया तो जब हम शेक करतें उसको पर छोटे-छोटे फ्रॉद मिलेंगे तो उसको किसके इंटिफिकेशन के लिए है सैपोन यानि अगर वो फोम बन रहा है तो यहां पर करेक्ट है डारेक्ट एंसर नहीं पर दिया गया ठीक है तो आपको इसको देख लेना है ठीक है याद रखना है तो सैपोनिन के पास किया टेस्ट पोर सैपोनिन तो टेस्ट यू वाद श्टॉपर्ड और शेकन विगरोसली इसको विगरस यह देखो आपको फोम यहां पर दिख रहा होगा यह फोम जो है वो क्या जिस अपोनिन को इंडिकेट कर रहा है ठीक है ना चले नेक्स्ट कोश्चन और आज का आखरी आगा लेकल लेकल को सयब्साइण अगले क्लास में फिर बारे में सर मेरी टेस्ट वालाजी में डेस्ट की लिए होते हैं काडे गलाइकोसाइड और उसमें भी डिजिटालिस के लिए यूज होते हैं ठीक है मैंने याद भी करवाया था कि चालिस किलर को क्या किया गया भाई पैकड़ा गया बालाजी टेमपल से और लीगल रूप से उसके उपर क्या हुआ केस हुआ और इसका रियजेंट क यहां पर क्या होते हैं र किसके लिए हुआ इसके लिए ऑसके और यहां पर क्या होदे पिंक कलर इन प्रजेंस यहां पर फॉर्मिशन वहुंगे रेट टू पिंक कलर आपको देखने को मिलेगा तो यह आपका क्या था टूडेंट ग्लाइको साइड फर्स्ट पार्ट हमारा जो था वो क्या हो गया अगली क्लास में आप और अच्छे से प्राक्टिस करके आएंग तो और अच्छे से चाप्टर को पढ़ करके आएंगे गलाइको साइड का ही अगला फिर से क्या होगा फार्मा को फो वहां पर आएंगे इसी टाप के पूस्टंस आपको मिलेंगे बस मेरा ये रिक्विस्ट है कि एक बार चैप्टर को रिवाइज करके आएंगे क्योंकि chapters मैंने आपको पढ़ा रखा है live classes में या आप जहां से भी preparation कर रहे हैं तो वहां से revision करके आएंगे ताकि questions यहां पर solve हो और जैसे दूसरे student यहां पर comment करते हैं आपका भी comment बहाँ पर आए अब sir अगर हमें live class में हम नहीं जुड़े हैं हम टेस्सरीज नहीं लिए हैं तो हमारे लिए क्या है GDC के तलब से आपके लिए GDC free में लेकर क्या है course बस आपको करना क्या है GDC classes app download करना है batch पे जाना है बहाँ पर plus icon मिलेगा उस plus icon को click करना है आपसे batch code पूछा जाएगा तो ESIC 23 batch code डालना है आप मेरे से जुड़ जाएंगे और जितनी भी possibilities है वो सारी possibilities GDC आपको क्या करेगी provide करेगी ताकि हमारा जो role है जितना हम आपके लिए कर सकते हैं वो करें हमारी team आपके लिए हमीशा तत्त पर रहेगी मिलते हैं student अगले class में यानि अगले marathon series में अगले chapters यानि glycoside part 2 के साथ thank you everyone for watching GDC and supporting GDC thank you once again